During Durga Puja pandal hopping के टाइम हम हेयर स्टाइलिंग के लिए हेयर को खुला तो छोड़ देते हैं बट बहुत ज़्यादा पसीना होता है। तो हर कोई क्या करते हैं, जब पिक्स लेते हैं तभी हेयर को खुला छोड़ते हैं, बाकी टाइम टक कर लेते हैं क्लचर से। तो मुझे ऐसे कमेंट भी मिली थी कि कुछ ऐसा hairstyle बताओ बहुत ईजी हो। तो आज मैं आपको बताऊंगी एक एलिगेंट बन, जो messybun भी आप बोल सकते हो, एंड ये हर कोई क्रिएट कर सकता है, बहुत ईजी है। तो पहले आप हेयर को थोड़ा सा कर्ल कर लीजिए, अगर कर्ल आप नहीं करना चाहते हो तो भी चलेगा, don't worry. आप पहले अगर आपकी बैंग से उसे आप सिक्योर कर लीजिए अलग से, एंड उसके बाद हेयर को पीछे से छोटा-छोटा सेक्शन लेके दोनों साइड से इस तरह से आप पोनी क्रिएट कीजिए एंड उसे हेयर के अंदर से, मतलब जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर, ट्विस्ट कर लीजिए। तो अगेन आपको दो सेक्शन में करना है, आ, उसे भी इस तरह से आप हेयर के अंदर से ट्विस्ट कर लीजिए। हाँ, रबर बैंड आप इलास्टिक का रबर बैंड यूज़ कीजिए, ब्लैक हो तो बहुत अच्छा होगा, मेरे पास ब्लैक अभी नहीं है। तो मैंने दोनों सेक्शन पर इस तरह से पोनी छोटा-छोटा क्रिएट किया, उसके बाद लास्ट में और एक पोनी क्रिएट कर लिया। इसे भी आप पोनी के मतलब, अ, मिडल से इस तरह से आप ट्विस्ट कर लीजिए। तो हाफ काम यहाँ पर आपकी हो गई है। अभी सिंपली आप जो पोनी है आपकी उसे थ्री स्ट्रैंड ब्रेड बना लीजिए एंड इसे आप इस तरह से, अ, रैप करके छोटा कर लीजिए एंड इसे आप, अ, बॉबी पिन से सिक्योर कर लीजिए। ये जो यहाँ पर बन है आपकी, आप जितना, अ, छोटा करना चाहो बड़ा करना चाहो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो बन मैंने यहाँ पर बॉबी पिन से सिक्योर कर लिया। उसके बाद आप थोड़ा सा हेयर को लूज़ कर दीजिएगा जो आपने रबर बैंड से पोनी क्रिएट किया है। उसके बाद सामने से भी आप थोड़ा सा हेयर को लूज़ कर लीजिएगा, क्योंकि ऑब्वियसली ये messybun है, तो messybun है फिर भी बहुत ही एलिगेंट लगती है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो इसके बाद सामने आपकी अगर, अ, you know bank से उसे आप थोड़ा सा स्टाइलिंग कर सकते हो कर्ल करके। अ, उसके बाद यहाँ पर आपकी hairstyle रेडी है। अ, यहाँ पर और एक तरीका मैं आपको दिखाऊंगी, आप चाहो तो इसे स्टाइलिंग कर सकते हो। आपकी जो रबर बैंड से उसे छुपाने के लिए आप इस तरह की कोई क्लिप अगर आपके पास हो आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो messybun है, अगेन गाइस बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। अगर आप आपकी स्ट्रेट हेयर पर ये करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। Now second जो hairstyle है इसी से आप कर सकते हो। ये जो बन मैंने क्रिएट किया है ना, इसे आप बिल्कुल अंदर डाल सकते हो और भी छोटा कर सकते हो एंड उसे आप बॉबी पिन से सिक्योर कर लीजिए। एंड ये यहाँ पर मैंने छोटा-छोटा क्लचर का इस्तेमाल किया है, आप भी कर सकते हो फ्लावर शेप में। तो बहुत ही ईजी है गाइस, this Durga Puja आप ये hairstyle ट्राई कर सकते हो।